आज की कहानी भी एक जंग पर आला रही था जिसका नाम है दरेलवे मैन ये कहानी उस समय किया जब वर्ड वार टू चल रहा है कुछ सालों बाद वो खतम तो हो गया लेगिन उस जंग के देवे जखम कुछ लोग के दिलों में हमेशा के लिए समाग है तो कहानी शुरू होती है सालों 1980 से जगा हैं इंग्लेंड का एक वेतरन कलब ये वो जगा हैं जहां पर रिटार आर्मी सोलजर अपनी कुछ यादों को ताजा करनी के लिए आते हैं उन्ही में से हम एक ब्रिटिश आर्मी आफिसर एरिक लोमैक्स को देखते हैं जो वर्ड वर टू का एक अहमिस्सा रह चुका है एरिक सबसे अलग बैठा था वो अभी भी उन्ही जंग के दिनों में खोया हुआ था लेकिन थोड़ी दिर बाद वो वहां से रेलवे स्टेशन जाके ट्रेन में बैठ जाता है पर उसे कहीं मी नहीं जाना है वो इस ट्रेन का पूरा सफर करके दुबारा उसी स्टेशन पे आके उतर जाता है जहां से वो चला था सुनने में ये काफी अजीब लग रहा था लेकिन ये एरिक का हर रोस का रूटीन है वो इसी तरह हर रोस ट्रेन में सफर करता है पर एक दिन उसके साथ कुछ नया होता है उसके सामने एक पैटरिका नाम की लड़की आके बैठती है और उन दोनों में काफी बाते होती है जिसे देखे लग रहा था कि शायद एरिक को पसंद आ गई है थोड़ी दर बाद वो अपने स्टेशन पे उतर जाता है दोस्तों को पैटरिका के बार में बताता है और यह सुनकर सभी उसके दोस्त बहुत ही खुश होते है अब अगले दिन एक बार फिर से वो उसी स्टेशन पर जाता है जहां उसने पैटरिका को आगरी बार देखा था वहां उसका इंदिजार करता है और उसे ढूडने लगता है लेकिन वो नहीं आती जिसके बाद एरिक मायूस होके जाने लगता है लेकिन तबी उसे सामने से पैटरिका आते हुए दिख जाती है वो एरिक को देखे थोड़ा सर्प्राइज होती है उसे लग रहा था कि ये सब मूचो वाली इंसान को किस नहीं किया तो एरिक अपनी मूचे ही कटवा लेता है यहां में बता चलता है कि पैटरिका प्रोफेशन से एक नर्स है उसे 20 साल हो गए काम करते हुए लेकिन आज तक उसने शादी नहीं की अब इसके बाद वो दोनों हर रोज मिलने लगते हैं और कुछ महीनों बाद दोनों फैसला करते हैं कि अब वो हमेशा के लिए एक हो जाएंगे और फिर एक दिन दोनों शादी कर लेते हैं वहां उसकी शादी में वेटरिन कलब के सारे दोस भी मौजूद थे और सभी लोग बहुत ही खुश थे लेकिन यहां से कहानी में मोल आ कुछ दर बाद एरिक को एक काले कमरे में ले जाया जाता है जहां एरिक उस रूम को देखे दहल जाता है वो चीकता है चिलाता है पर वो सैनिक उसकी एक भी नहीं सुनते हैं और उसे अंदर बंद कर देते हैं अगले इपल हमें दिखाया जाता है कि वो अपने रूम में है ये उसका एक बुरा सपना था या ये कहें कि उसकी बुरी यादे अब उसकी चीक सुनके पैटरीका वाँ भागते वा थी और वो एरिक को ऐसी हालत में देखे बहुत ही जादा डर जा दिये और ये सब होने की वज़ा थी एरिक के दिमाग में बसी हुई जंग की कुछ ऐसी यादे जो आज तक भूला नहीं पाया है जंग से आने के बाद वो आज तक उसी ट्रामा से गुजर रहा है उसे हर रोज बहुत ही बुरे-बुरे सपने आते हैं पर इस बार ये बहुत ज़ादा हो गया था जिसके बाद वो बिलकुल ही बदल जाता है वो ना तो किसी से बात करता और ना ही कुछ खाता है और ये देखकर पैٹरिका बहुत ही परिशान होने लग जाती है उसने आरिक से बात करने की कोशिच भी करी लेकिन आरिक उसे कुछ भी बताने को तयार नहीं है अब एक दिन वो ऐसे ही एरिक की रीडिंग रूम की सफाई कर रही होती है तो उसे वहाँ एक बुक मिलती है जो उसमें कुछ स्केचेज बने हुए थे जो की काफी दर्दनाक होते है उनिसकेचेज में काफी सैनिकों को दिखाया गया था जिने मारा जा रहा था और कुछ लोगों को दो शरीर में हड़ियां दिख रही थी ये सब देखे वो पूरी दरा से दंग रहे जाती है कि आखिर ये सब क्या है उसन बाद इंके घर पे एक बिलिंग मैन आता है क्योंकि एरिक ने पिछले कुछ महीने से बिल पे नहीं किया था वो आदमी पैटरिका से उची आवाज में बाते करता है जो एरिक सुन लेता है जिसके बाद मान वो बिल्कुली चींज हो जाता है वो एक चाको से उसे जान से मानने की कोशिश करता है लेकिन वहाँ खड़े लोग उसे रोक लेते हैं अब ये सब पैटरिका से देखा नहीं जा रहा था उसे जानना था कि आखिर एरिक के साथ क्या हुआ था और इसे जानने के लिए वो सीधा पहुच जाती है वेतेरन कलब जहां पर उसे एक फिनले नाम का आदमी मिलता है जो एरिक का बहुत अच्छा दोस्त है वो उसे एरिक के हालातों के बारे में बताती है पर उसे कुछ भी बताने से मना कर देता है तब पैटरिका कहती है कि मैंने 20 साल नर्स की नौकरी करी है मैंने 1000 लोगों को दर्द से तरपते हुए देखा है लेकिन जो दर्द एरिक बरदाश कर रहा है उसे दे के मेरे रॉंग टे खड़े हो जाते हैं आकर एरिक के साथ क्या हुआ है मुझे किसी भी हालत में सच्चाई जाननी है और ये बोलते हुए वो रोने लग जाती है तब ही फिन ले उसे सच बताना शुरू करता है वो कहता है कि जब एरिक जंग से आया तो उसके साथ बहुती बुरी आदे थी जिसे भुलाने के लिए उसने कॉलोनल सर्विस जॉइन कर दी जिसके बाद उसे अफरीका भेज दिया गया वो एक रेलवे लाइन बनाया करता था पर जब से वो लोट के आया तो बिलकुल ही बदल गया ना तो किसी से बात करता है और ना ही अपने बारे में किसी को बताता है उसकी जिन्दगी में ट्रेन की बहुत आहिमियत है तब ही वो बेवज़ा उसमें गूमता रहता है इसी बीच हमें एरिक को दिखाया जाता है जो कि एक इंजीनियर है असल में उसका काम रेडियो सिगनल सेंड करना होता है लेकिन आप वो और उसके साथियों को एक नई जगा पर काम करने जाना है वो जगा जपान के कबजे में हैं और कुछ जरबाद उन्हें मैनमार रेल्वे स्टेशन पर उतारा जाता है जहां पर एक रेल्वे ब्रिज बनाया जा रहा है अब यहां जो एरिक देखता है उसे देखते ही उसके होश उर जाते है लोगों से जानवरों की तरह काम कराया जा रहा था उनके शरीर में सिर्फ हड़ियां बची थी और जो काम नहीं करता था उसे जान से मार दिया जाता था लेकिन यहां पर इनके किसमत अच्छी होती है ये लोग इंजीनियर थे और उन्हें ट्रेन इंजन बनाने का काम दिया जाता है अब जैपनी सोलजर सभी को एक नमबर देते हैं और एरिक का नमबर होता है 11 इसके बाद हम देखते हैं कि उसी रात एरिक का एक साथी कहता है कि मैं हार नहीं मानने वाला हूँ मैं कुछ भी करके यहां से निकल जाओंगा वाँ बैटे सभी लोग अपनी अपनी बाते रख रहे थे तब एरिक उन्हें एक मैप दिखाता है जो रेल वी गया था लेकिन ये ब्रिच पहाडियों से होकर गुजरता है जिसमें हजारों लोग के जान जा सकती है इसी वज़े से उन्होंने इस ब्रिच को बनाने का खयाल अपने दिमाग से निकाल दिया लेकिन जैपनीज ने उसी ब्रिच को बनाना अब दोबारा से शुरू कर दिया है और उन्हें कोई फर्क नहीं परदा कि कितनी लोग इसमें मारे जाते हैं अब अगले दिन एरिक और उसके दोस्त एक रेडियो बनाते हैं कुछ स्पेर पार्ट की मदद से वो चुपके से बहुत सारे समानों को चुराते हैं और इस रेडियो को फाइनली बना ले थे तो इस रेडियो को बनाने के दो मकसद थे पहले तो वो बाहर क्या चल रहा है यह जान सके और दूसरा वो अपने सातियों को एक उमीद दे सके कि वो यहां से भाग सकते हैं अब रेडियो बन जाता और चलने भी लगता है जिसमें उन्हें पता चलता है कि रोशिया जर्मनी को बस हराने वाला है और ये निउस पूरे कैंप में फैल जाती है जिससे कि सारे लोग के अंदर एक जोश आ जाता है पर पता नहीं कैसे ये निउस जापनीज को भी पता चल जाती है कि इन लोगों ने रेडियो बना लिया है और इसके बाद वही होता है जिसका हमें डर था जापनीज एरिक और उसके दोस्तों को पकड़ लेते हैं जिनने एक साथ ख़ड़ा कर दिया जाता है वहाँ पर एक तकाशी नाम का जैपनीज ऑफिसर था जो सबसे जादा कुरूर था वह पहले उसके साथियों को मारता है और इतना मारता है कि वह मलने की हालत में आजाते है अब एरिक को भी दोशी पाया जाता है और एरिक सामने आता और बोलता है कि मैं इन सब का जिम्मेदार हूँ वो नहीं चाहता था कि उसकी चक्कर में और भी लोग मारे जाए ये जानकर तकाशी उसे बहुत मारता है और वो अपनी जान लगा देता है उसे मानने के लिए उसके आसपास खड़े सारे ब्रिटिश सैनिकों की आखों में आसु आ जाते हैं लेकिन वो मजबूर थे और वो कुछ भी नहीं कर सकते थे पर यहाँ पर सब कुछ खतम नहीं होता हम देखते हैं कि तकाशी एरिक के कैंप में आता है और बोलता है कि तुम्हें दोशी पाया गया है इसलिए आज तुम्हें फासी दे दी जाएगी पर अगर तुमने बता दिया कि तुमने वो रेडियों क्यों बनाया है तो हम तुमें छोड़ देंगे और इसके बाद वो से अपनी बाई के बीचे बांद कर उसे घसीरते हुए ले जाते हैं और उसे काले कमरे में ले जाके बंद कर दिया जाता है जिसे सोच के आज भी एरिक की रूख काप जाती है जैपनेज दो हफ़ते के बाद उसे उसी हालत में कैंप में लाकर छोड़ देते हैं पर अब एरिक वो पहले वाला एरिक नहीं रहा उसके शरीर पे हर जगां चोट के निशान थे पूरी बदन सिकुड चुकी थी उसके साथ ही सोचते हैं कि वो मारा गया लेकिन अभी भी उसकी सांस ही चल रही थी लेकिन यह एरिक ने फिर भी नहीं बताया कि उसने रेडियों क्यों बनाया था और नहीं उसने एक किसी को आज तक बताया कि उन दो हफ़तों में उसके साथ क्या हुआ था चलिए अब कहानी प्रेजन में आती है यहां फिल ले ये सब पैटरिका को बता रहा होता है जिसे सुनने के बाद उसके रॉंग्टे खड़े हो जाते हैं उसी यकीन ही नहीं हो राता कि एरिक ने इतना दर्द सहा है फिल ले गाता है कि एरिक को प्यार की जरुद है जो तुम उसे दे सकती हो पर अभी भी वो पहली नहीं सुल जी आखिर उन दो हफ़तों में एरिक के साथ क्या हुआ था अब पैटरिका घर आती है और एरिक के साथ होला टाइमी स्पेंड करने की कोशिश करती है पर वो बिना कुछ बोले ही वहां से चला जाता है एक दिन फिन ले उसे मिलने के लिए बुलाता है और एक निस्पेपर दिखाता है जिसमें दकाशी की फोटो छवी थी और वो बताता है कि ये वही ओफिसर है जिसने आरिक को टॉर्चर किया था जोगित हाइलेंड में अभी एक टूर गाइट की जॉब कर रहा है और आज भी वो जिन्दा है और एरिक को ये जानने का पूरा हाक है कि आज वो जिस हालत में है उसका दोशी आज भी जिन्दा है तुम अगर चाहो तो उसे ये सारी चीज़े बता सकती हो पर पैटरिका कहती है कि मैं चाहती हूँ कि आप कल हमारे घर पर आएं और इस बाप को एरिक के साथ शेयर करें अब अगले दिन वो उसके घर आता है और जब ये बाद एरिक को पता चलती है तो वो कुछ भी रिस्पॉंस नहीं करता एरिक कहता है कि अब हम सोलजर नहीं है हम स्कूल टीचर हैं और रिटायर सोलजर है मैं एक हस्बेंट हूँ और मुझे इन सब चीज़ों से कोई भी मतलब नहीं है लेकिन फिनले चाहता है कि एरिक थाइलन जाया और तकाशी को उसी तरह से मारे जैसे उसने हमारे साथ किया है। वो एरिक से एक बार फिर पूछता है कि उस रूम में क्या हुआ था। लेकिन एरिक उसे कुछ भी नहीं बता था। इसके बाद वो लोग फिनले को रेलवी और अंदर से वो बिल्कुल तूट चुका था और बाहर से वो ऐसा दिखाने की कोशिश कर रहा था मानू उसे कुछ हुआ ही ना हो। दरसन फिनले भी एरिक की तरह ही उस दर्द से जूज रहा था जो कि अब उससे बरदाश से बाहर हो चुका था। और अब यहां पैट्र अब जब पैट्रिक का घर आती है तो देखती है कि एरिक वहां पर नहीं है अब उसे समझा जाता है कि एरिक तकाशी से बदला लेने गया है और जब एरिक घर लोटेगा तो वो अपनी सारी यादों को पीछे छोड़ कर आएगा अब सीन कड़ोता और हम एरिक को थाइलें वो फिर से एक बार 1942 में चला जाता है अब जैसे जैसे वो कदम बढ़ा रहा था हर चीज ताजा होती जा रही थी वो वहां के एक म्यूजियम जाता है जहां उसी रेलवे ब्रिज बनाते हुए सैनिक शहीद हो गय थे उनकी याद में स्टाच्यू बनाया गया था यहां उस के हाथ में चाको भी देखते हैं जो कि वो तकाशी को मानने के लिए लाया है वो आज अपना सारा गुस्सा उस पे निकालने वाला है और थोड़ी देर बाद उसे तकाशी एक बुद्धा मंदिर में देख जाता है जो एक टूरिस काइड की जॉप कर रहा था वो उन टूर उसे देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे कि वो एक साथ हजारों दर्द से गुजर रहा हो शादिय उसका कर्मा है जो उसने ब्रिटिश सोलजर के साथ किया था अब पहले तो वो एरिक को पहचान नहीं पाता लेकिन थोड़ी देर में उसे सब कुछ याद आ जाता है उसे प तकाशी एरिक को अपने सामने उसी जगां बैठा कि उसे सवाल पूछ रहा है जहां वो आज खुद बैठा हुआ है वो बार बार उसे बस एक सवाल पूछ रहा था कि आकर तुमने वो रेडियो क्यों बनाया है और एरिक बस उसे एक ही जवाब दे रहा था कि मैंने बस वो ऐसे काम होते हैं जो बताएं नहीं जा सकते बस उसे एरिक ही महसूस कर सकता है इसके बाद तकाशी उसे बाहर लाता है और वहां लेटा कि उसे खूब मारता है एरिक चिलाता है पर यहां उसकी सुनने वाला कोई भी नहीं था और इसके बाद वो उसे एक पिंजले में बन कर यहां में जैपनीज नहीं रוכते वह आखिर में उसे काले कमरे में ले जाते हैं जिसकी जलक आज भी आरीक को ढरा देती हैं रोज वो लोग उसके साथ ऐसा ही करते हैं और दो हफ़तों के बाद 1942 में ब्रेटिश सैनिक एक बार फिर्थ हाइलेंड पे अपना कबजा कर लेते हैं जिसके बाद सारे ब्रेटिश सैनिकों को छुडा लिया जाता है वो लोग तकाशी को भी पकड़ लेते हैं पर उसे अच्छी इंगलिश आती थी और वो ब्रेटिश सैनिकों से जूट बोलता है कि वो एक टांसलेटर है और उसने किसी को भी नहीं मारा है उन लोगों ने उसे यहां जॉब पे रखा था और ये जूट बूड के वो सजा से बच जाता है और उसके साथ ही समझ जाते हैं कि तकाशी एक गड़ दार है वेल उसके बाद वहां सालों तक खुदाई चलती रहती है और जहां पर हजारों ब्रेटिश सैनिकों की डेट बाडिज मिलती है जो देखने में काफी दरदनाक मनजर होता है लेकिन ये सारी सचाई चुपा कर तकाशी बच गया था पर एरिक और फिले जैसे हजारों सैनिक आज भी उन दिनों को याद करके सहम जाते है अब कहानी एक बार फिर से प्रेजन में आती है जहां तकाशी कहता है कि मेरे पोस्ट के दौरान जितनी भी सैनिक मरे या फिर मैंने उनको मारा उनके चेहरे आज भी मुझे याद है मैं सालों से सो नहीं पाया हूँ और हर रोज मैं उपर वाले से माफी मांगता हूँ लेकिन वो शायद मुझे कभी माफ ना कर पाए और यहां पर एरिक के मन में बदले की आग जल रही थी वो सेम उसी तरह से उसका हाथ रखता है जैसे कि सालों पहले तकाशी ने उसके साथ किया था पर यहां पर वो उसके हाथ को नहीं तोड़ता क्योंकि एरिक उसके जैसा नहीं है लेकिन वो उसे घसीड कर बाहर ले जाता और उसी पिंजरे में बन कर देता है जहां एरिक को सालों पहले बन किया गया था और इसके बाद आ किरकार पूरे 45 साल बाद वो उसी काले कमरे में दुबारा जाता है जहां वो अपने उन दो हफतों को याद करता है यहां किरकार हमें बता चलता है कि उसके साथ उन हफतों में क्या हुआ था क्यों वो उस कमरे को देख के इतना जादा डर जाता है कानी पास में जाती है हम देखते हैं कि जैपनीज उसे वहां लिटा देते हैं पहले तो वो से खूब मारते हैं और उसके मुँ में पानी भर देते हैं और एरिक लगादार चलाता रहता है कि मदर आप मेरी मदद क्यों नहीं कर रही है और वो से एक ही सवाल पूछते थे कि उसने वो रेडियों क्यों बनाए जिसके जवाब में एरिक एक ही जवाब देता था और इसी तरह से उसके साथ यही सब दो हफ़तों तक चलता रहता है अब एरिक और जादा दर्द बरदाश नहीं कर सकता इसलिए वो उन्हें एक सच बताता है तो कहता है कि जब तुम जैपनीज ब्रिज बना रहे होगे तो अमेरिका तुम्हारे शिप डिस्ट्रॉइ कर देंगे जिसके होजे से जापान में फूड की शॉर्टेज हो जाएगी और तुम्हारे लोग भूखे मनने लगेंगे और फिर अमेरिका तुम्हारा ब्रिज तुम्हारे रोड सब कुछ बर्बाद कर देगा जिससे तुम्हारी फैमली भूखी मर जाएगी और यही सारी चीज़े मैंने रेडियो पर सुना था लेकिन तकाशी कहता है कि तुम जूट बोल रहे हो तुम्हारी आर्मी हार रही है तुम लोग कुटे कितरा सरेंडर करोगे अपनी हालत देखो जैसी तुम्हारी हालत है मैं तुम्हारी आर्मी की भी वैसी हालत कर दूँगा अब यह सारी चीज़े सोचकर एरी की आंखों से आसू आ जाते है और वो बाहर आता है और तकाशी के साइड में बैटके फिनले के बारे में उसे बताता है कि वो चाहता था कि मैं तुम्हें जान से मार दू तकाशी कहता है कि मैंने हर रोज खुद को उसी तकलीफ में महसूस किया है जो मैंने तुम लोगों को दी थी लेकिन फिलने सही था मुझे मा डालो शायद मुझे उपर वाले ने इसी दिन के लिए जिन्दा रखा है लेकिन एरिक ऐसा नहीं करता वो उसे अजाद कर देता और उसे पता लग गया था कि अब ये तकाशी वो पहले वाला तकाशी नहीं है वो और मैं दोनों ही अंदर से खोकले और बेजान हो गया है और ऐसे लोगों को मार कर कोई भी फादा नहीं है वो आँ से उसी ब्रिश पर जाता है और अपने उस चाको को फेक देता है अब यहां से वो सीधा अपने घर जाता है जहां एरिक ने आज महीनों बाद पैटिका को गले से लगाए था वो समझ जाती है कि जैसे उसने सोचा था वैसे हुआ है एरिक ने अपनी बुरी यादों को पीछे छोड़ दिया है सो कुछ दिन बीच जाते हैं पर अब सब कुछ सही होने लगते बाद एरिक अपने सबसे अच्छे दोस फिल्ले को बहुत याद करता है और कुछ दिन बाद एरिक के पास तकाशी का एक लेडर आता है जिसमें लिखा था दियर एरिक लोमैक्स मैं तुम्हारे चेहरे को आज तक भूल नहीं पाया हूँ हमारी आर्मी ने तुम्हारे लोगों के साथ बहुत बुरा किया है जंग खतम हुए बहुत समय बीच चुका है लेकिन आज भी मैं तलप रहा हूँ मैं तुम्हें कभी नहीं भूलूंगा तुम्हारा हाथ तुम्हारी आँक है बहुत सके तुम्हें माफ करके मेरी पीडा को दूर कर दो ये लिटर एरिक पैटरिका को दिखाते हुए कहता है कि मुझे एक बार फिर से थाइलेंड जाना होगा पर इस बार तुम भी मेरे साथ चलना अब सीन कड़ोता और अमेरीक को उसी जगा ख़ड़ा हुआ देखते हैं जा उसने पहली बार काम किया था वहाँ पर तकाशी भी आता है और उसे जैपनीज रिवाद से उसके सामने जुक कर उसे सम्मान देता है और नमाकों से उसे माफी मांगता है अब एरिक उसे वही लेटर देता है और कहता है कि मुझे बता है कि जिस तरह सालों मैं दर्द में था तुमने भी बहुत दर्द जहला है ये सुनकर तकाशी उसे गले से लगा कर रोने लगता है और Eric ने तकाशी को माफ कर दिया था क्योंकि अगर कोई इनसान किसी को माफ कर दे तो उसका दिल बहुत ही बड़ा होता है और ये Eric ने करके दिखा दिया था और ये देकर दूर खड़ी पैटरिका रोने लगती है और इसी खुबसूरा दन के साथ एक कहानी घदम हो जाती है